आगे हम सब देखते हैं गोकू एंड Vegeta पीस की बनाई गई डायमेंशन में आ जाते हैं। दोनों सेयंस इस अजीब सी डायमेंशन को देखते हैं और दोनों को ये डायमेंशन बहुत यूनिक लगती है। गोकू एंड Vegeta बहुत से प्लैनेट्स पे गए थे, बहुत सी जगह उन्होंने अपनी लाइफ में देखी थी, पर इस डायमेंशन की बात ही कुछ और थी। इस डायमेंशन में आते ही गोकू और Vegeta को कुछ अजीब सी बातें फील होने लगती हैं। पहली बात, इस डायमेंशन में एक अजीब सा प्रेशर था जो गोकू और Vegeta की बॉडी पे पड़ रहा था, उनकी बॉडी को अफेक्ट कर रहा था। गोकू Vegeta से पूछता है क्या तेरी बॉडी भी इस अजीब से प्रेशर को फील कर पा रही है Vegeta? Vegeta इस बात पर रिप्लाई करता है हाँ कुछ तो है, कुछ तो अजीब है इस जगह में। गोकू कहता है शायद यहाँ की ग्रेविटी ज्यादा होगी। Vegeta इस बात पर कहता है नहीं कैकारोट, बात कुछ और है, सोच के देख, हाई ग्रेविटी में हमने काफी बार ट्रेनिंग की है, पर क्या तूने इस तरह का प्रेशर कभी फील किया है? गोकू इस बात पर रिप्लाई करता है बात में दम तो है, मैं तो बस अंदाजा लगा रहा था, पर शायद तेरी बात सही है। दूसरी चीज जो गोकू और Vegeta नोटिस करते हैं, इस डायमेंशन की हवा, इस डायमेंशन का एटमॉस्फेयर भी काफी अलग था। दोनों सेयंस को अपनी बॉडी पे अजीब से कट्स फील हो रहे थे, मानो जैसे ये हवा नहीं कोई शार्प ऑब्जेक्ट है जो उनकी बॉडी को काट रहा है। और तीसरी और सबसे अजीब बात, इस डायमेंशन में ना कोई जमीन थी ना ही कोई आसमान था। जिस पोर्टल से दोनों सेयंस इस डायमेंशन में आए थे वो भी गायब हो गया था। गोकू इन सब बातों को नोटिस करके बोलता है यार वीस हमें ट्रेनिंग दे रहे हैं या फिर कोई पनिशमेंट दे रहे हैं, अभी तक जो भी देखा है सब कुछ अजीब ही है यहाँ पे, लगता है वीस इस बार हमारी हालत खराब करने वाले हैं। गोकू Vegeta से पूछता है आगे क्या करना है। Vegeta इस बात पे कोई जवाब नहीं देता। गोकू Vegeta की तरफ देखता है, Vegeta फेस से काफी सीरियस लग रहा था, वो कुछ तो सोच रहा था। Vegeta गोकू से कहता है कैकारोट एक काम करते हैं, थोड़ा आगे चल के देखते हैं, देखते हैं इस डायमेंशन में कुछ और भी है या फिर ये पूरी डायमेंशन ऐसी ही है। दोनों सेयंस इस डायमेंशन को एक्सप्लोर करने लगते हैं, देखने लगते हैं क्या उन दोनों के अलावा यहाँ पे कुछ और भी था। कुछ देर एक्सप्लोर करने के बाद दोनों सेयंस को पता चलता है उन दोनों के अलावा यहाँ पे कुछ भी नहीं था, लिटरली कुछ भी नहीं। गोकू कहता है यार कब तक ऐसे घूमेंगे, चलना ट्रेनिंग स्टार्ट करते हैं, वैसे भी कुछ दिन बाद वीस आएंगे, हमारी प्रोग्रेस देखेंगे एंड तब सब कुछ क्लियर हो ही जाएगा। Vegeta गोकू की बातें सुन रहा था पर उसकी बातों पे ज्यादा ध्यान नहीं दे रहा था। Vegeta के माइंड में अभी काफी सारे सवाल थे और उन सभी सवालों का जवाब बस वीस दे सकते थे। अभी कहानी आती है वीस पे। बीरस तो आराम फरमाने चले गए थे। वीस सभी यूनिवर्सेस के एंजल्स को कांटेक्ट करते हैं एंड उन्हें बता देते हैं गोकू एंड Vegeta उस डायमेंशन में चले गए हैं, दोनों की पनिशमेंट स्टार्ट हो गई है। सभी एंजल्स अपने गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन को बता देते हैं गोकू एंड Vegeta की पनिशमेंट स्टार्ट हो चुकी है, जैसा सभी गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन चाहते थे वैसा हो चुका है। यूनिवर्स 11 की एंजल मार्गरीटा अपने गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन बेलमोट से पूछती है क्या आपको नहीं लगता आपने उन मॉर्टल्स को जरूरत से ज्यादा पनिशमेंट दे दी? टूर्नामेंट ऑफ पावर जीतने के बाद उन मॉर्टल्स ने सभी यूनिवर्सेस को विश बैक किया, हमें तो उनका एहसान मानना चाहिए, आज सभी यूनिवर्स उनकी वजह से एग्जिस्ट करते हैं। बेलमोट इस बात पर रिप्लाई करते हैं एहसान पर किस बात का, टूर्नामेंट ऑफ पावर क्यों हुआ, सभी यूनिवर्सेस खतरे में क्यों आए, उन मॉर्टल्स की वजह से आए ना। अगर वो मॉर्टल सीधे रास्ते अपनी जिंदगी जीते रहते तो क्या कोई यूनिवर्स खतरे में आता? क्या लॉर्ड सेनो टूर्नामेंट कराते? क्या लॉर्ड सेनो बिना बात में किसी यूनिवर्स को इरेज करते? ये तो सभी यूनिवर्सेस का नसीब है क्या सभी यूनिवर्सेस एग्जिस्ट करते हैं, वरना क्या होता अगर वो मॉर्टल्स कोई और विश मांग लेते। मार्गरीटा अपने गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन की बात सुन के चुप हो जाती है। बेलमोट पूछते हैं टोपो कहाँ पर है? मार्गरीटा बताती है टोपो बाकी प्राइड ट्रूपर्स के साथ है। बेलमोट इस बात पे कहते हैं तो उसे बुलाओ मार्गरीटा, टूर्नामेंट ऑफ पावर में मैंने काफी कमियां देखी थी उसके अंदर, उन कमियों को दूर करना होगा।
वो इस यूनिवर्स का अगला गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन होने वाला है, उसके अंदर कोई भी कमी नहीं होनी चाहिए। बेलमोट की बात मानते हुए मार्गरीटा टोपो को ट्रेनिंग के लिए बुला लेती है। बाकी यूनिवर्सेस के गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन भी इस बारे में ज्यादा ना सोच के अपने काम में बिजी हो जाते हैं। अभी कहानी आती है अर्थ पे। Goku and Vegeta always Whis के साथ ट्रेनिंग किया करते थे और ये कहना गलत नहीं होगा, ड्रैगन बॉल सुपर में दोनों सीएंस ने जितना टाइम अपनी फैमिली के साथ स्पेंड किया था उसे कहीं ज्यादा वीस के साथ किया था। बुल्मा को इस चीज से कभी कोई दिक्कत नहीं थी because Vegeta को ट्रेनिंग करना पसंद था और बुल्मा को Vegeta पसंद था। चीची को थोड़ी प्रॉब्लम जरूर होती थी, वो चाहती थी गोकू अपनी जॉब पे फोकस करे, पर चीची ये बात भी अच्छे से जानती थी गोकू को ट्रेनिंग करने से नहीं रोका जा सकता। लेकिन इस बार हालात थोड़े बदल चुके थे। बुल्मा इस ऑलवेज अपनी रिसर्च वगैरह में लगी हुई थी, लेकिन उसका मन काम में बिल्कुल नहीं था। बुल्मा के मन में बार बार यही बात आ रही थी कि अब Vegeta ठीक होगा। ट्रंक्स अपनी मॉम की सेटनेस को देखता है और पूछने लगता है क्या बात है। बुल्मा इस बात पे कहती है ज्यादा कुछ नहीं, बस उसे Vegeta की चिंता हो रही है। ट्रंक्स इस बात पे कहता है पर डैड तो ऑलवेज वीस के साथ ट्रेनिंग करते हैं, अपना ज्यादातर टाइम ट्रेनिंग करते हुए बिताते हैं। आज से पहले बुल्मा को कभी इतनी चिंता नहीं हुई थी, पर आज कुछ वो ज्यादा ही सैड लग रही थी। बुल्मा ट्रंक्स से कहती है पता नहीं क्या बात है, बस उसका मन नहीं मान रहा। Then Bulma सोचने लगती है अगर वो Vegeta से बात कर लेगी तो उसे अच्छा फील होगा। बुल्मा अपने कम्युनिकेटर से वीस को कॉल लगाती है, पर इस बार वीस को कॉल ही नहीं लगता। बुल्मा की धड़कनें और ज्यादा तेज हो जाती हैं। अभी बुल्मा का शक बढ़ने लगा था। वीस ने अर्थ के खाने के लिए मना किया। वीस बुल्मा की कॉल नहीं उठा रहा, जबकि वीस तो ऑलवेज बुल्मा की कॉल का इंतजार किया करता था, कब बुल्मा कॉल करेगी, कब अर्थ पे जाने का मौका मिलेगा, कुछ नया खाने का मौका मिलेगा। इन सब बातों को सोच के बुल्मा और ज्यादा सैड फील करने लगती है, पर ट्रंक्स अपनी मॉम को शांत कराने की कोशिश करता है। ट्रंक्स बुल्मा से कहता है वो डैड की चिंता ना करे, डैड इतने ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, कोई भी उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इस बात को सुनने के बाद बुल्मा थोड़ा रिलैक्स फील जरूर करती है। अभी बुल्मा को चीची की कॉल आती है। चीची कहती है बुल्मा भी इसको कॉल लगाए, उसे गोकू से बात करनी है, पर बुल्मा बताती है उसने जस्ट अभी भी इसको कॉल लगाया था एंड कॉल नहीं लगा। बुल्मा चीची से पूछती है उसे गोकू से क्या बात करनी है और चीची भी सेम ही बात कहती है, उसे गोकू की फिक्र हो रही है। बुल्मा चीची से कहती है वो गोकू की चिंता ना करे, गोकू और Vegeta अपना ध्यान रख सकते हैं। जैसे ही बुल्मा वीस से कांटेक्ट कर पाएगी वो गोकू और Vegeta को वापस अर्थ पे आने बोलेगी। अभी कहानी अगेन आती है गोकू और Vegeta पे। दोनों सेयंस ने अपनी ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी थी, पर इस बार ट्रेनिंग करने में उन्हें काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही थी because इस डायमेंशन का एटमॉस्फेयर ट्रेनिंग करने के काबिल बिल्कुल नहीं था। गोकू सोचने लगता है वीस ने सही कहा था, इस बार की ट्रेनिंग सबसे ज्यादा टफ होने वाली है, इसलिए शायद गोकू और Vegeta को इतनी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है। इस डायमेंशन में कोई फ्लोर नहीं था, इसलिए दोनों सेयंस अपनी एनर्जी से एक फ्लोर जैसा कुछ क्रिएट करते हैं और रेस्ट करने लगते हैं। गोकू Vegeta के फेस को देखता है, Vegeta अभी भी सीरियस लग रहा था। गोकू को समझ नहीं आता इस डायमेंशन में आने के बाद Vegeta को क्या हो गया है। अभी गोकू कहता है यार ये ट्रेनिंग सेशन बहुत टफ था। वीस ने सोच लिया है भाई इस बार वो हमारी हालत खराब करने वाले हैं, बहुत तकलीफ होने वाली है इस बार हमें। यार मेरे पेट में अभी चूहे दौड़े हैं, मुझे बहुत ज्यादा भूख लग रही है। वीस भाई आजा, खाना लेके आजा हमारा। Vegeta इस बात पे कहता है वीस यहाँ पे नहीं आएगा क्या करौट। अरे भैया ऐसा मत बोल, मेरे से भूख बर्दाश्त नहीं होती और मेरे से क्या तेरे से भी नहीं होती, इंतजार कर वीस आ जाएंगे। Vegeta इस बात पे कहता है सब चीजों को जोड़ के देख क्या करौट, ये ट्रेनिंग नहीं है, ये पनिशमेंट है।